हुश्यारपुर के हलका चब्बेबाल के गाउं जुगियां में एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है जिसमें अमेरिका से आए मंदीप सिंग नामक व्यक्ती ने अपनी सास पूर्व सरपंच बलबीर कौर और पतनी शवदीप कौर पर गोलियां चुला दी जिसके बाद आरोपी मौके से फरार हो गया इजुरान सास बलबीर कौर की मौके पर ही मौत हो गई जबकी पतनी शवदीप कौर गंभी रूप से घायल है जिसे सरकारी अस्पताल होश्यारपुर में भरती करवाया गया है मिली जानकारी के मुताबिक बतनी शवदीप पर बेड़ पर ही गोलियां चलाई गई क्योंकि घटना स्थल पर खून से भरी एक चादर और बेड़ पर चार गोलियों के खोल बरामद हुए है शवदीप का विवाह 2 मई 2018 को गाउं सिंगपुर जलंधर के रहने वाले मंदीप सिंग से हुआ था जिसके बाद मंदीप अमेरिका चला गया था गतरातरी मंदीप उनके घर आया और वहां सो गया और सुबे उठकर उसने गोलियां चला दी जिस कारण शवदीप को और गंभी रूप से घायल हो गई गोलियां चलाने के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया वही घटना की सूचना मिलते ही पुलिस के उच्चा धिकारी मौके पर पहुँच गए और मामले की जाच में जुट गए होश्यारपुर से हल चल के लिए अंकुष गोल की रिपोर्ट जानकी उद्धा थोड़ी होश सीगी उना नू ता उगेंदी सीवाबी साथ नू बचालो भी साड मेरे परोणा मेरे गोलियां मारके दवड़ गया ता फिर बाद बेचुना दी बेटी नू दा अंडग बन सदे ता उना दी बेटी नू लेके गए शार पर ता इना दी तड़ेथ हो चुकी सीगी सर कुछ इस वारे नहीं पता क्यो शाम में भी मेरे कोल बैठे सीगे राती साथ बज़े आए साड़े करो ता उसले इना पर सिफल होस्पीटल ले गए यां घड़ी जबा के ते उना नू रेफर कारता जोल होस्पीटल दे लंदर एंबुलेंच पाके ते जानकारी मुदाब का पाउना नू थे आड़ मेंट कराके शियात पर पेंड़ा गायां ते उनका रहीना दा जब हुआ है का मुक्का याल अबले जो पेंड़े लोग दस दे है वे रात कुछ दास वार दर से बंदा है मन्दीप सेंग लड़की दे का रहा ला हुआ है कोई राइचगड़ा होया अपने साफ सवेचे उनने कुडी दे गोडियां मारे तेन गोडियों दे मारी है ते सासे बलिवीर को और एक गोडि हुआ है हुआ है